हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ कद्दू की बिल्कुल नई और मज़ेदार रेसिपी। एक बार आपने इस तरीके से kaddu ki sabji बना ली ना तो आप दीवाने हो जाओगे और हमेशा इसी तरीके से kaddu ki sabji बनाया करेंगे। तो वीडियो को एंड तक ज़रूर ही देखना, वीडियो बहुत ही मज़ेदार होने वाली है और बिल्कुल यूनिक रेसिपी है।
तो चलिए आज की रेसिपी स्टार्ट करते हैं।
तो kaddu ki sabji बनाने के लिए मैंने ये येलो वाला कद्दू लिया है और अच्छे से इसे धो लिया है। ये देखिए मैंने इस तरीके से थोड़ा सा बड़े साइज़ का लिया है, आप अपने हिसाब से ले लीजिएगा जितना छोटा या बड़ा आपने सब्जी बनानी है। तो अच्छे से मैंने ये बीज का जो हिस्सा होता है ना, इसका बीज वाला, वो मैंने निकाल लिया है और अच्छे से इसे वॉश कर लिया है। अब इस तरीके से ये जो स्टैंड होता है ना, ये स्टैंड इसके ऊपर हम गैस पे रख लेंगे और अच्छे से इसे पकने देंगे मीडियम टू हाई फ्लेम पे। और ये देखिए थोड़ा सा हल्का सा ये अंदर से नीचे की साइड से भी ऐसे अलट पलट के हम अच्छे से इस कद्दू को पका लेंगे। ये स्टैंड अगर आपके पास नहीं है तो डायरेक्ट गैस पे भी आप इसे पका सकते हैं। तो ये देखिए कद्दू को अच्छे से मैंने चारों तरफ से भून लिया है और इसे हम अभी ठंडा होने के लिए रख देंगे। तब तक हम बाकी का काम कर लेते हैं। तो गैस को मैंने ऑन कर लिया है और इस गैस पे हम चढ़ा देंगे पाँच छः छः लहसुन की कलियाँ और तीन मैंने मीडियम साइज़ के टमाटर ले लिए हैं। इन्हें भी मीडियम टू लो फ्लेम पे हम अच्छे से अंदर तक पकने देंगे, यानी स्मोकी फ्लेवर हमारा टमाटर के अंदर तक जाना चाहिए। तो ये देखिए लहसुन हमारा बहुत जल्दी पक जाता है और भुन जाता है। ये टमाटर भी अच्छे से हमारे भुन चुके हैं, अंदर तक स्मोकी फ्लेवर चला गया है। दो मिर्च मैंने ले ली है और मिर्च बहुत जल्दी भुन जाती है, इसलिए मैंने इन्हें लास्ट में भुना है। और ये देखिए मिर्चों के अंदर भी स्मोकी फ्लेवर जा चुका है। अब जो ऊपर का हिस्सा है जो ब्लैक ब्लैक है कद्दू का, वो हम चाकू की सहायता से इस तरीके से हम निकाल लेंगे, बहुत ही ईजिली निकल जाता है। और कद्दू के हम अभी दो टुकड़े कर देंगे। अभी ये बिल्कुल सॉफ्ट हो चुका है और ईजिली हमारा कट रहा है। स्मोकी फ्लेवर है इसके अंदर तक जा चुका है। बहुत ही अच्छी खुशबू हमारी रेसिपी के अंदर से आएगी जब हम इस रेसिपी को इस तरीके से बनाएंगे। तो ये देखिए बिल्कुल ईजिली इसका छिलका उतार लेंगे और इसको वॉश बिल्कुल भी नहीं करना है। हल्के से ये ब्लैकनेस है ना, तो आप कपड़े से भी पोंछ सकते हैं। तो रफली अभी मैंने इसे चॉप कर लिया है और अब लेंगे हम एक मिक्सी ग्राइंडर जार। मैंने बड़े वाला जार ले लिया जिसमें हम जूस वगैरह बनाते हैं। और ये देखिए अच्छे से हम इसे दरदरा सा ही पीसेंगे, मतलब रुक रुक के हमने मिक्सी चलानी है। और ये देखिए इस तरीके से हमने इसका पेस्ट बिल्कुल भी नहीं बनाना, इस तरीके से छोटे छोटे से टुकड़े ही हमने करने हैं। अगर हम मिक्सी को रुक रुक के चलाएंगे ना तो इस तरीके से ये पीस जाएगा, लगातार चलाएंगे ना तो इसका पेस्ट बन जाएगा। पेस्ट हमने बिल्कुल भी नहीं बनाना। तो सारे ही कद्दू को हमने अच्छे से पीस लिया है। अब बारी आती है टमाटर की। टमाटर के छिलके भी हम ईजिली उतार लेंगे। ये देखिए बहुत ईजिली इसके छिलके उतर जाते हैं। ऐसे ही लहसुन के छिलके हम उतार लेंगे और धोने बिल्कुल भी नहीं है, नहीं तो इनका जो स्मोकी फ्लेवर है वो ख़त्म हो जाएगा। तो टमाटर का जो बीच का हिस्सा होता है ना, जो टाइट वाला होता है, वो मैंने निकाल लिया था चाकू की सहायता से और अच्छे से इन्हें मैश कर लेंगे मैशर की सहायता से। और टुकड़े अगर रह रहे हैं ना टमाटर के तो ये कोई दिक्कत नहीं है, हम बाद में इन्हें पका लेंगे। और ये देखिए, बिल्कुल हमने मिक्सी में इसका पेस्ट नहीं बनाना, हल्का सा मैशर से ही हमने मैश करना है। लहसुन है, हमने अच्छे से ग्रेट कर लिया है, मिर्च को भी बारीक कट कर लिया है। अब ले लेंगे एक कढ़ाई और इसमें जाएगा सरसों का ऑयल। सरसों के ऑयल में बहुत ही अच्छी फ्लेवर या खुशबू आती है इस रेसिपी में। और इस सब्ज़ी का हम तड़का भी थोड़ा सा अलग लगाएँगे, थोड़ी सी राई, थोड़ी सी उड़द दाल, हल्के से मेथी दाना और जीरा, साथ ही थोड़ी सी चना दाल। साथ ही मैंने फ्रेश करी लीव्स लिए हैं और साथ ही मैंने इसमें हींग डाल दी है ताकि बहुत ही अच्छी खुशबू आए। जब ये अच्छे से भून जाए तो इसमें एक मीडियम साइज़ का प्याज कट करके डाल देंगे, लेकिन प्याज हमारा बारीक होना चाहिए। तो ये देखिए प्याज को भी थोड़ा सा हल्का सा गोल्डन होने तक हम भूनेंगे। टमाटर का पेस्ट इसके अंदर डाल देंगे, कुछ मसाले जाएँगे जैसे मैंने हल्दी, नमक, ब्लैक पेपर पाउडर, धनिया पाउडर और साथ ही थोड़ा सा अमचूर पाउडर। अमचूर पाउडर से इसका टेस्ट बहुत ही अच्छा आएगा। अगर आपके पास अमचूर पाउडर नहीं है तो अम्बी भी डाल सकते हैं, जो कच्चा आम आता है ना, वो भी छोटा सा टुकड़ा बना के टुकड़े कट करके डाल सकते हैं। और दो मिनट तक ढक के अच्छे से मसालों को पका लेंगे। यहाँ मसाले हमारे अच्छे से पक चुके हैं और बहुत ही अच्छी खुशबू इनके अंदर से आ रही है। अब जो हमने पेस्ट बनाया था कद्दू का, वो हम इसके अंदर डाल देंगे और सारे मसाले हैं वो अच्छे से इसके ऊपर कोट कर देंगे, यानी अच्छे से मिक्स कर देंगे। और अब इसमें जाएगा एक चम्मच के करीब हमने गुड़ लिया है, यानी कि जैगरी। जैगरी डालने से जो हमारी सब्ज़ी का फ्लेवर बनेगा ना, बिल्कुल टेस्टी बनेगा, यानी कि खट्टा मीठा फ्लेवर ये देगा। और इसे ढक के पाँच मिनट तक पकने देंगे और दोबारा से हम अच्छे से इसे मिक्स कर देंगे। और याद रखिएगा, पानी हमने बिल्कुल भी नहीं डालना। और ये देखिए, पंद्रह मिनट तक मैंने लो फ्लेम पे इसे पकने दिया है और बहुत अच्छी खुशबू इसके अंदर से आ रही है। और ये देखिए, हमारी सब्जी है, यानी कि जो हमने kaddu ka bharta बनाया है, बहुत ही लाजवाब बनाया है। तो आप इस कद्दू के भरते को एक बार ट्राई ज़रूर ही करना, आपको बेहद पसंद आएगा। बहुत ही यूनिक recipe है और बहुत ही मज़ेदार एंड टेस्टी है। तो आज की recipe अगर आप लोगों को पसंद आई हो तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना। Thank you so much.